हेलो एवरिवन, सो वेलकम टू जैदेव क्लासेज फॉर ज्याराइफ एंड दिस इस मिनाक्षी सिंग और आज हम लोग यहां पर पढ़ने वाले हैं जॉन गुल्टंक, तो जल्दी से सारे लाइव आजाओ फटाफट, वन मिनिट रुकेंगे एक बार देख लेते हैं, आडियो वीडियो क्लियर है एक बार देख लेते हैं एक बार देखे लेते हैं हेलो एवरीवन सो वेरी गुड इवनिंग टू आल आई होप आप लोगों को मेरी आवाज आ रही होगी ओडियो वीडियो दोनों क्लियर होंगी सो आज की क्लास में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं तो हम लोग पढ़ेंगे जौन गुल्टं को तो जली जली जॉइन कर लो फटाफट जिन थिंकर को पढ़ने वाले हैं वो ये हैं गुड इवनिंग गुड इवनिंग म hm एंटी यॉजी सीनट से इस टॉपिक से जो है इस टॉपिक से आप लोगों के लिए जो कुश्चन है आए तो इसी वज़े से आज हम इस टॉपिक को यहां पर कवरप करेंगे ठीक है काफी बचों की डिमांड थी कि मैं हम यह करवाए तो आज हम इस टॉपिक को यहां पर करने वाले हैं जॉन गुल्टन तो हेलो एवरिवन जैदेफ क्लासेस फॉर जी आरफ में आप सभी का वेल्कम है आप स्टार्ट कर सकते हैं अपनी प्रेपरेशन हमारे साथ और क्रैक कर सकते हैं नेट, जियारेफ, सेट, पीएसडी, यूपी, पीजुटी, यूपी, हचीएसी, एक्जाम को, यहाँ पर आपके लिए क्रैश कोर्स चल रहा है, दूसरा जो है, आपका रिवीजन कोर्स चल रहा है, पेपर वन पे MCQS कोर्स है, और यहाँ पर लाइफ क्लासे, टेस्स सीरी, स मिल जाएगा, और 3 मन्त का 5,500, 6 मन्त, 8,500, और 12 मन्त का 15,900, तो 15,900 का यह आप लोगों को पढ़ जाता है, तो जो भी स्टूडेंट आना चाहें, आ सकते हैं, इसके अलावा, आप लोगों के लिए जो है, क्लासेस वाईज एप पर होती हैं, ठीक है, टेलीग्राम चैनल, अगर आप जोइन करना चाहते हो, हमारा कर सकते हो, तो टेलीग्राम चैनल जो है, जैदेफ क्लासेस फॉर जी आरे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, इसमें आप लोगों को, जो कराया चाता है, ठीक है, हाँ बिटा थोड़ा सा टाइम लग गया, एक्चुली न, मै जोन गुल्टन का थोड़ा सा यह पेज बना रही थी, तो इसी वज़े से मिचे टाइम लग गया, और एक्चुली हमारे यहां थोड़े लाइट आ जा रही है, बार बार, तो उस वज़े से भी हो गया थोड़ा, इसलिए मैंने लेटी स्टार्ट किया है, ठीक है, तो टेल चलो, आप देखो जो भी बच्चे, यहां पर देखो अगर आप लोगों को हमारा चनल अच्छा लगता है, अगर लगता है, बेनिफीशल है, तो ज़रूर हमारे चनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है, बेल आइकन को प्रेस करें, और इसके अलावा, डेली 4 पीम फ्री क्ला में, जो संडे को पेपर हुआ था, वो करवाया था, अगर संडे वाले टेस्स में, अगर आप टॉप 3 स्टूडेंट्स में से हो, तो आप क्या करना, आप मुझे वट्सप नंबर जो है, 9205 वाला, इस नंबर पे, आपको हाई करके भेजना है, ठीक है, 9205-28-8969, यह आते हो, तो टेस्स सीरीज भी ले सकते हो, यह 500 की है, 500 पेस का प्राइज है, ठीक है, और एब्री डे आपको 50-70 कोशन मिलते हैं, चलो भई, स्टार्ट करते हैं, आज मैं आप लोगों को जो टॉपिक कराने वाली हूँ, जोन गुल्टन, यह देखो यह रहे, जोन गुल्टन, बेसिकली क्यों फेमस है, ठीक है, यह फेमस क्यों है, क्या रीजन है कि हम इन्हें स्टडी करते हैं, जोन गुल्टन को, ओके, तो वन मिनिट रुकेंगे, बस वन मिनिट वेट करना है आपको, स्टार्ट करते हैं, बस वन मिनिट वेट, एक पीडिएफ है, उस पीडिएफ से ही मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है, उस पीडिएफ से ही हम करेंगे, तो, कही हम हैं, आपको से ही हम आटऴी है, आफ से लोगों करें आफ एक गःऊ है, यह हम मिनितों करेंगे से जयाए, एक जात Quebecatin रबेंगे, क्या लोगों के बटनागे,ति,क वोगों को फ मिनितों हैं, मिल गई बस बस हो गया एक्शली पहले मैं सोच रही थी आप लोगों को लिख के कराने की अब मैंने सोचा कि आपको PDF से ही करा देती हूँ और उसके बाद हम न फिर उसके बाद मैं आप लोगों को ये PDF दे दूँगी फिर आप अराम से इससे कर लेना तो मैं आप लोगों को वैसे लिख कर भी करवाऊंगी साथ साथ और इससे भी करवाऊंगी चलो आजाओ अभी आप लोगों को कुछ दिखाई नहीं दे रहा होगा बट अब दिखेगा अब देखो जब हम जॉन गुल्टंग की बात करते हैं जौन गुल्टंग जो बहुत जादा फेमस है तो चलो इनका स्टार्ट करते हैं हम लोग करना मैं वैसे आप लोगों को यहाँ पर भी बताती चलूँगी जो पीडियेफ है उससे भी बताती चलूँगी ठीक है जौन गुल्टंग इन्होंने three triangle दिया था जिसमें ये analyzes करते हैं conflict इन्होंने three triangle बताया conflict को analyzes करने के लिए छीक है इसके अलावा इन्होंने और क्या क्या चीजें बताई negative piece और positive piece negative positive piece को बताया negative पॉजिटिव piece को ठीक है इन्होंने types of piece बताए कि piece के क्या types होते है कितने types होते है मतलब यह mainly concept बता रही हूँ जो जो आज पढ़ने वाले हैं हम लोग ठीक है वो आपको बता रही हूँ मैं इन्होंने civil war को mention किया जो इनकी पूरी study थी वो civil war इन नेपाल इस पर पूरी base थी जौन गुल्टं की ओके I hope आप लोगों को यह clear हो रहा होगा इसके अलावा यह civil war in नेपाल तो बताती ही बताते है इन्होंने और क्या बताया इन्होंने types of violence बताए इन्होंने types of violence बताए कि कितने types के violence होते है बाकी इनकी जो most important books है अगर आप books देखोगे तो books में first number पे आती है इनकी जो important है peace by peaceful means ठीक है यह इनकी most important book है कब की है 1996 की दूसरी book है इनकी searching for peace searching for peace है 2000 की और इनकी तीसरी book है choose peace 1995 की ठीक है अब इन्होंने यह पता है एक बहुत important term थी और वो term थी structural violence ठीक है यह माना जाता है बेटा कि यह structural violence को बताने वाले पहले वेक्ती थे जिन्होंने structural violence की बात की कि यहां भई कोई structural violence भी होता है ठीक है तो जौन गुल्टन की जब हम बात करते हैं the people's war और civil war in Nepal यह regard करते हैं most successful modest intervention था ठीक है और इसके according अगर आप देखोगे इन्होंने क्या क्या बताया देखो conflict resolution को यह बताते हैं किसको conflict resolution बताया asymmetrical conflict Communist Party of Nepal cultural violence peace keeping तो यह basically इनके key points माने जाते हैं किसके हमारे जौन गुल्टन के तो यह जौन गुल्टन के बहुत important क्या माने जाते हैं अब देखो यह पूरी जो है ना यह पीडियेफ है अगर आप चाहो तो इसे पढ़ सकते हो basically ठीके यह पीडियेफ है जिसमें सारी चीजें है एक question भी आया था NTA UGC net में तो उसका पूरा यहां से आप लोग कर लोगे कि क्या क्या बताते हैं इन्होंने देखो contradiction बताए contradiction में कितने टाइपस के बताते हैं वही सारी चीजें आज हम लोग discuss करेंगे फिर यह structural asymmetry को बताते हैं फिर इन्होंने क्या बताया इन्होंने basically conflict बताया कि conflict कितने प्रकार के होते हैं वही सारी चीज़ें आज हम इसमें discuss करने वाले हैं ठीक है यह सारी चीज़ें हम लोग discuss करेंगे तो चलो discuss करते हैं और इसी तरह से चीज़ों को हम लोग John Gultang को हम लोग complete करेंगे कि John Gultang ने देखो John Gultang ने कितने प्रकार के तीन टाइप के त्री टाइप के वायलेंस बताये थे यह पहले बेखती थे तो यह धियान रखना अब John Gultang जब हम बात करते हैं John Gultang की तो इन्होंने सबसे पहले मैंने क्या बताया आपको सबसे पहले मैंने बताया कि three triangle analyzes करते हैं ये conflict का चलो उसी को सबसे पहले हम discuss कर लेते हैं ठीक है सबसे पहले हम उसी को discuss करेंगे किसको three triangle आपको पता होगा ये peace study में सबसे ज़्यादा important माने जाते हैं three triangle analyzes of conflict मतलब देख उतनी बड़ी pdf जो है उसको पढ़कर जो निचोड निकाला है मैंने वो यहाँ पर मैं करवाऊंगी three triangles तो first triangle क्या करता है जो first triangle है आपका तो first triangle में हम क्या देखते हैं first triangle follow करता है इसमें attitudes contradiction and conflict behavior I hope मेरी writing समझा रही होगी यह first triangle हो गया अब second triangle किस से related है second triangle में हम violence को देखते हैं ठीक है क्या देखते हैं? and violence कि violence जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं एक होता है cultural violence दूसरा होता है structural violence और third type में आता है direct violence तो कोई भी conflict होगा आप उसमें तीन प्रकार के violence देखोगे cultural violence होता है, structural violence होता है, direct violence होता है जो third triangle है वेटा, third triangle third triangle आता है, ये conflict बताता है, ये explain करता है conflict को explain the conflict through peace making peace keeping peace building ये तीन तो आपको clear हो गए होगे, three triangles of conflict first triangle में हम क्या देखते हैं, first triangle में हम follow करते हैं attitude, contradictions and conflict behavior, first triangle इन चीज़ों को follow करता है second triangle monitor करता है, aspects of cultural violence, structural violence और direct violence in the conflict third triangle explain करता है conflict को through peace making, peace keeping और peace building अब देखो, ये जो conflict analyzes model है, ये जो conflict analyzes model है, basically, जिसको हम आज यहाँ पर देख रहे हैं इसको प्रपोस किया था, जॉन गुल्टंग ने कब किया था? 1969 में ठीक है? अब इसमें इनोंने क्या किया? यहीं पर फुल स्टॉप नहीं लग जाता यहाँ पर इनोंने इसमें इंक्लूड किया था both, symmetric and asymmetric conflict को conflict analysis model को प्रपोस किया था, जॉन गुल्टंग ने 1969 में symmetric और asymmetric conflict को इसमें बताया था, symmetric conflict और asymmetric conflict, ठीक है? तो यहाँ पर अब basically उन्होंने conflict को कैसे देखा? conflict को conflict को देखा जाता है एक triangle के तौर पे उन्होंने एक triangle से compare किया conflict को, ठीक है? उसकी जो side है, उस triangle की जो side है न, वो क्या कर रही है? वो represent करती है A, B और C को, चलो triangle बना के देखें triangle बना के देखते हैं कैसे भाई? कैसे यह represent कर रही है? चलो हम triangle बनाते हैं, अरे भाई यह क्या हो गया? यहाँ पर हम triangle बनाते हैं चीक है? तो जो triangle हो जाएगा A, B, C I hope सबको clear हो रहा होगा अब यह A, B, C क्या है? एक बार मुझे बताओ सबको clear हो रहा है? जोन गुल्टन ने basically क्या किया? जोन गुल्टन वो आप back करके देखना बच्चे ठीक है? मैं हम first slide एक बार दिखा दीजिए जो आपने लिखा है आप उसे back भी कर सकते हो आपको पता है यह जो आप जैसे यह जो red line चल रही है ना यह जो red line है आप वीडियो पर क्लिक करो और उससे आप पीछे ले जा सकते हो ठीक है? back ले जा सकते हो उससे आप मेरे को back करने की जुरुत नहीं है आप खुद back कर सकते हो तो A for क्या हो जाएगा? A for attitude B for behavior और C for contradiction ठीक है? तो यहाँ पर attitude, behavior और contradiction तो यह बेसिकली उन्होंने बताया था conflict की तीन sides हो गई, triangle की triangle की three slides हो गई तो यह attitude, behavior और contradiction तो यह बेसिकली वो बताते हैं ठीक है? जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे तो उन्होंने क्या किया था? उन्होंने बेसिकली यहाँ पर यही चीज बताई थी, देखो यह रही ठीक है? Conflict analysis model जो था basically इसको propose किया था किसने propose किया था? Conflict analysis model प्रपोस किया था John Gultang ने 1969 में बहुत symmetrical और asymmetrical conflict और यहाँ पर conflict can be viewed as a triangle मतलब उस conflict को हम एक triangle के तौर पर देखते हैं, जिसकी 3 sides हैं, कौन-कौन सी A, B, C, तो यह जो 3 sides हैं, तो A for क्या हो गया? Attitude, B for behavior और C for contradiction Attitude मतलब एक तरे से आपका, इसको क्या बोलेंगे हिंदी में? Attitude behavior मतलब वहवार और C मतलब contradiction मतलब विरोधा भास ठीक है? तो यह ध्यान रखना तो यही चीज वो समझाते हैं, कि देखो इस तरह से यह बन जाता है अब contradiction जो है, contradiction को main conflict include the real perceived है ना, इसमें क्या होता है conflicting parties, in symmetrical conflict, contradiction defined by the parties, interest of conflict of interest, तो मतलब यहाँ पर asymmetrical और symmetrical में difference बताया है कि symmetrical conflict कौन सा होता है और asymmetrical conflict कौन सा होता है ठीक है, अब मैं आपको easy words में समझा देती हू symmetrical conflict और asymmetrical conflict कौन सा होता है ठीक है? चलो, यहाँ तक सबको clear हो रहा है ठीक है देखो, ध्यान से समझना symmetrical conflict में क्या होता है contradiction जो विरोधा भास होते है उसको बताया जाता है define किया जाता है किसके द्वारा? parties के द्वारा और उनके जो interest होते हैं and conflict होते हैं conflict of interest होते हैं ठीक है? यानि कि वहाँ पर contradictions को define किया जाता है parties के द्वारा और उनके interest and conflict of interest यहाँ पर देखे जाते हैं, asymmetrical conflict में क्या होता है, contradictions को define किया जाता है by the parties और relationship जो होते हैं and conflict within the relationship, यानि मतलब इन में जो conflict होंगे एक तरीके से, मतलब conflict होंगे, इनके relationship में conflict देखे जाते हैं, ठीक है, मतलब देखो symmetrical और asymmetrical, थोड़ा difference है, symmetrical में क्या होता है, इसमें contradiction define होते हैं, parties के द्वारा और उनके interest और conflict जो होते हैं, conflict of interest देखे जाते हैं, asymmetrical में contradiction define होते हैं by the parties, वही सेम चीज़, लेकिन जो relationship होते हैं इनके, उसमें हम क्या देखते हैं, conflict देखते हैं within their relationship, इन लोगों के relationship में conflict देखे जाते हैं, तो ये चीज धियान रखना, इसके लावा उन्होंने और क्या क्या चीज बताई थी अब देखो आपको पूरी नहीं करनी है अब देखो यहाँ पर पूरा अच्छे से बता रखा यहाँ पर आपको एक example दे रखा वरना बच्चों को समझी नहीं आएगा कि symmetric और asymmetric conflict कौन से होते हैं, अगर माल लो A और B A और B दोनो relatively similar हैं और equal position हैं तो अगर इन दोनों में conflict होता है, जैसे माल लो कि, चलो आप लोगों का example ले लेती हूँ चीक है, जैसे माल लो हमारी जैसे हमारे students हैं ठीक है, हमारे जो students हैं basically, तो इन में क्या है इन में अगर आप देखोगे तो इन में एक चीज हम देखने के लिए हम मिलती है, कि दो लोग same है अभी आप लोग study, अभी जब NTA UGC net के तयारी कर रहे हो, ठीक है जैसे मिनाक्षी, यह मिनाक्षी हो गई ठीक है, और यह हो गई हमारी यह हमारा शुभम हो गया, ठीक है अगर इन दोनों में लडाई होती है इन दोनों में conflict होता है, तो बताओ इसको symmetrical बोलोगे या asymmetrical बोलोगे, जब यह equal position पर होंगे, जब अब यह equal अगर आप देखोगे similar होंगे दोनों, क्योंकि similar ही है दोनों NTA UGC net की तयारी कर रहे है है ना, दोनों NTA UGC net की तयारी कर रहे है तो यहाँ पर जो होगा आप लोगों का तो वो क्या कहलाएगा, वो basically symmetrical conflict हो जाएगा ठीक है, वो क्या कहलाएगा, symmetrical conflict ठीक है, उसके बाद अगर आप देखो, जब अगर हम मालने, when in relationship A और B, A और B अगर देखो, इनमें clearly superior standing compared to other, यानि जो जैसे मालनो, अगर आपकी लडाई किस से होती है, आपकी लडाई मालनो, एक teacher से हो रही है, जैसे मुझसे हो रही है चलो, मालनो, मुझसे हो गई, ठीक है और यहाँ पर दूसरी तरफ कौन है, यहाँ पर दूसरी तरफ शिवरतन है, ठीक है, शिवरतन कहा रहा है, जैसे यहाँ पर यह UGC political science student है न, मैं कुछ तो हिंदी में बता दो, ठीक है अब यह देखो, यह बच्चे अभी हिंदी हिंदी मांगते रहेंगे, कि मैं हिंदी हिंदी, यह topic ही हिंदी में छोड़ जाए, मैं लो हिंदी हिंदी मांगते मांगते, यह topic ही निकल जाएगा इनका लेकिन ये ये चीज नहीं समझेंगे कि मैं जो समझा रही हूँ ठीक है फिर क्या होगा ये बहुत rare topic होते हैं बहुत rare Hindi में नहीं मिलते ठीक है बहुत rare topic होते हैं ढूंडते रहना Hindi में मिलेंगे ही नहीं इसलिए बड़ी simple language में मैं समझा रही हूँ आपको ऐसा नहीं है मैं English बोल रही हूँ ऐसा बिलकुल भी नहीं है ठीक है जैसे मुझे ही मिला है उसी तरह से आपको भी उसी मिलेगा ये तो बहुती rare topic होते हैं Hindi में available नहीं है तो पूरी time Hindi Hindi मांगते मांगते topic निकल जाएगा बहुत सारे बच्चे class छोड़ के चले जाएगे चोड़ जाओ कोई दिक्कत नहीं है class छोड़ जाओ नुकसान आपका है जब John Gulton से question आ जाएगा फिर डूंडोगे कि ये कहां मिलेगा John Gulton ने ये बताया था ये नहीं बताया था NTA UGC net का ये आया हुआ question है इसलिए John Gulton बता रही थी मैं तो ध्यान से समझना symmetrical conflict तब होता है जब दो ही NTA UGC net के बच्चे आपस में लड़ गए कि भई दो NTA UGC net के बच्चे आपस में लड़ गए तो उसको बोलते है symmetrical conflict लेकिन asymmetric conflict तब होता है जब teacher और student इन दोनों के आपस में अगर लड़ाई हो जाती है तो वो asymmetrical conflict होगा ठीक है तो यही चीज मैं आप लोगों को बता रही थी देखो ज़्यादा परेशान होने की जुरत नहीं है English देख देख के परेशान मत हो ठीक है मैं English में वहाँ पर नहीं बता रही हूँ English देख देख के भी बच्चे कुछ परेशान हो रहे है मैं हमने English वाली slide दिखा दी है ठीक है चलो विदर आजाओ ठीक है यहाँ तक सबको समझ आ गया होगा आए हो अब मैं आप लोगों को देखो अब मैं जो और चीजें वो बता देती हूँ और इन्होंने क्या बताया था इन्होंने दो परकार की बताई थी देखो यह बताती है कि यह father है किसके इनको considered किया जाता है father किसका peace studies का यह peace study के father है इसी लिए इन्होंने क्या किया था बेटा इसी लिए इन्होंने distinction किया था distinction करते हैं यह negative peace और positive peace में negative peace and positive peace में difference करते हैं अब मैं देखो हिंदी में लिख रही हूँ negative peace का मतलब होता है जहां पर हिंसा की अनुपस्तिती होती है हिंसा की अनुपस्तिती ठीक है absence of violence negative peace positive peace जहां पर संबंधों की पुनर स्थापना होती है जहां पर संबंध जो हो वो पुनर स्थापित हो ठीक है संबंधों की जो पुनर स्थापना होगी तो वो कहां पर होगी positive peace में negative जहां पर हिंसा की अनुपस्तिती रहेगी तो ये ध्यान रखना अब जैसे अब मैं आप लोगों को difference बता देती हूं करके ठीक है चलो हम एक table बनाते हैं और table में difference करते हैं चलो ये हमने कर लिया यहां पर आ गया negative peace और ये हो गया positive peace negative peace में क्या आएगा war evil conflict repression और violence नहीं आएगा violence भी आएगा है ना और positive में क्या आएगा positive में हम संबंदों को दुबारा से पुना स्थापित करेंगे तो यहां पर harmony आएगा share human shared human values हम human values को share करते हैं ठीक है मान भी है मुल्लियों को साजा करना human bonds को strengthen करना human bonds को strengthen करना share करना feeling of humanity ठीक है तो feeling of humanity को share करना तो यह बिसिकली आ जाता है negative piece और positive piece में difference ठीक है तो यह ध्यान रखना सारे बच्चे अब मैं आप लोगों को violence बता देती हूं कि violence उन्होंने तीन प्रकार का बताया था उसको मैं हिंदी में आप लोगों को बताऊंगे ठीक है violence उन्होंने violence बताया जो violence है आपका violence को उन्होंने तीन प्रकार के बताया कौन कौन सा होता है चलो इसमें एक हम बना लेते हैं ऐसे triangle बनाके पहला direct violence, structural violence और cultural violence आप देखो जो violence है ठीक है तीन प्रकार के हो गए direct, structural और cultural अब एक एक कर के समझो direct violence कौन सा होगा direct violence जो होता है जो directly हम प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं जिसको प्रत्यक्ष रूप से देखते हैं तो वो हो गया direct इसमें और क्या होता है इसमें शारिरिक और मौकिक हिंसा होती है शारिरिक और मौकिक हिंसा देखी जाती है इसमें अपराधी तथा विक्टिम दोनों आ जाते हैं अपराधी और विक्टिम इसके अंदर हत्या शाररिक हिंसा योन हिंसा इतियादी ये सब आता है ये डारेक्ट वॉयलेंस में आता है ठीक है? फिर दूसरा आता है स्ट्रक्श्रल वॉयलेंस स्ट्रक्श्रल वॉयलेंस कौन सा होता है? स्ट्रक्श्रल वॉयलेंस वो होता है हिंसा सदेव द्रश्य नहीं होती मतलब ऐसा थोड़ी हम अमेशा आपको देखने के लिए मिले हिंसा सदेव द्रश्य नहीं हो सकती मतलब जो आपको देखने के लिए मिले इसमें क्या होता है जो स्ट्रक्श्रल यानी सरशनात्मक हिंसा होती है इसमें क्या होता है, समाज की सरशना में मौझूद अन्याय और आसमानता, समाज में जो मौझूद है अन्याय और आसमानता, वो है structural, समाज में मौझूद आईए, पहले से, आपने देखो अगर काफी लोगों के साथ क्या किया जाता है, अन्याय किया जाता है, आसमानता, इन आपको पता ही होगा, कुछ लोग हमेशा नुकसान की स्थिती में ही रहते हैं, है न, और वो किसी भी आप से रह रहे हो, चाहिए कि उनका religion के according हो रहा है, या फिर caste के according हो रहा है, ठीक है, तो कुछ लोग नुकसान की स्थिती में देखते हैं हम लोग, तो वो हो जाता है आपका structural violence, फिर third time का जो violence है, वो है cultural violence, ये वाला और समझ लो, फिर piece बताऊंगी, फिर आपकी छुट्टी, अब cultural सांस्कृति की इंसा कौन सी होती है, ये भी कैसी होती है, ये अगर आप देखोगे, आद रिश्य होती है, नहीं दिखती है, पहला point, दूसरा, देखो, जो समाज की संस्कृति है, समाज जो है, समाज की संस्कृति, विचार धारा, तथा, धार्मिक विश्वास, जो समाज होता है, समाज, संस्कृति, विचार धारा, धार्मिक विश्वास से जुड़ा है, है न, जो हमारा समाज है, तो basically यहाँ पर क्या है, यहाँ पर, ठीक है, तो इसके अंदर अगर आप देखोगे, तो यहाँ पर क्या होता है, जो चीजें मानकर चली जाती है, कल्चृरल वाइलेंस में क्या आता है बेटा, ऐसी समाजिक माननेता, जो मानकर चलती है, की प्रत्यक्ष तथा सलशनात्मक हिंसा प्राकृतिक और उचित होती है, ठीक है, अब इसका एक्जामपल क्या होगा, कल्चृरल वाइलेंस का, जैसे अगर आप देखो, यूरोपिय लोग, जैसे बहुत सारे लोग, दास वैपार को अच्छा मानते हैं न, जैसे चीज़ें मानकर चली जा रही है, जैसे चीज़ें होती हुई आई है, उसको वो करना, ठीक है लेकिन दास वैपार बेकार है ना अच्छा है बेकार है बेकार है बेकार है ना दास वैपार तो तो इसी वज़े से तो यह ध्यान रखना मैं दुबारा से बता देती हूं अगर नहीं समझ में आया देखो क्या होता है उनोंने जॉन गूलतन ने तीन प्रकार के वालेंस बताये थे एक होता है direct वालेंस दूसरा होता है structural वालेंस और तीसरा होता है योन हिंसा होती है जैसे केन्या में 2008 में राजनितिक धार्मिक समुदायों की बीच हिंसा होई थी ना उसको डायरेक्ट वाइलेंस बोलेंगे फिर स्ट्रक्श्रल वाइलेंस में क्या होता है समाज की सरश्णा में मौजूद जो अन्या है ठीक है और बेद भाव यह सब चीज ठीक है तो यह ध्यान रखना सारे बच्चे तो यह आप लोगों का हो जाता है ओके एवरिवन अब मैं आप लोगों को क्या बता देती हूँ पावर बता देती हूँ ठीक है जॉन गुल्टंग ने पावर नहीं स्वारी पीस ठीक है पीस आ जाएगी अब थ्री टाइप्स की जो पीस है वो और देख लो त्री टाइप्स की पीस बताई थी ठीक है फर्स्ट क्या होगा पीस मेकिंग कोरेस्पॉंडिंग प्लस बीएवियर दूसरे में रुको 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 वेट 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 मैंने उल्टा लिख दिया यहां पीस कीपिंग होगा सॉरी क्योंकि तभी तो बीएवियर और वो सब आएगा है ना को Pennsylvania और कौरेस्पॉंडिंग हेना behavior ये सब आ जाए yeah so तो एक इसलिए भई corresponding और कींग्यों रचयाव इ जब क्योंकि हम इंड करना चाहते हैं डारेक्ट वाइलेंस का करें नंड और कर पाएं डारेक्ट वाइलेंस का कि इसलिए फिर दूस्रा आता है peace making ठीक है जो peace making है peace making में क्या आएगा ये बिटा peace making जो होती है ना आप लोगों की देखो peace keeping होती है सबसे पहले जो आजाती है आप लोगों की देखो अगर मैं वैसे करके बताओं आप लोगों को इसके according जैसे चलेगी आप ऐसे मत लिखना क्योंकि आप ऐसी लिखो जैसे contain करना फिर उसको कैसे इस तरह से लिखना तो सबसे पहले जो आएगी हमारी वो आएगी peacemaking peacemaking में हम क्या करेंगे conflict settlement stage बोलेंगे से क्योंकि इसमें हम conflict settlement करेंगे ठीक है जैसे settlement करते हैं न कोई भी जगडा हो जाता है तो उसको तो यह ध्यान रखना इसका मतलब होता है agreement करके हिंदी वाले बचे लिखना agreement करके conflict को रोखना इसका मतलब यह हो गया ठीक है दूसरा peacekeeping peacekeeping अगर आप देखो यह क्या हो जाएगा इसे हम conflict containment बोलेंगे conflict containment stage जो conflict containment stage है यहाँ पर क्या होता है पहले तो agreement हो गया ना अब agreement को क्या करेंगे implement करेंगे है ना agreement को implement करने यहाँ पर क्या होगा implement करने की कोशिश करेंगे ठीक है और यहाँ पर दूसरा ceasefire जो ceasefire होता है उसको भी बनाए रखने की कोशिश की जाती है ठीक है फिर तीसरा क्या आ जाता है तीसरा आता है peace building नाम से clear हो रहा होगा peace building में हम क्या करेंगे conflict transformation यानि इसमें हम क्या करेंगे यह conflict resolution की highest stage है ठीक है यह conflict resolution की highest stage मानी जाती है यह highest stage मानी जाती है यानि इसमें क्या होता है बिल्कुल conflict हम खतम कर देते है conflict stop होता है stop करवाया जाता है उसकी जड़ या कारण का पता लगा कर उसे खतम करने की कोशिश की जाती है I hope यहां तक clear हो गया होगा तो यह हो जाता है आपका मैं दुबारा से एक बार repeat कर देती हूँ अगर किसी बच्चे को clear नहीं हुआ है तो बहुत जादा important है इससे कोशन NTA UGC NET में आया था और आप लोगों को पता है कुछ कोशन जो होते हैं वो वैसे क्या होते हैं वो थोड़ा एक्जाम में चेंज करके examiner पूछ लेता है तो आपको यह करना है कि आप NTA UGC NET के paper से पहले आप लोग क्या करो आप लोग अच्छे से देख लो कि क्या करना है तो जॉन गुल्टंग ने three types of peace बता है peacemaking यह conflict settlement stage है agreement को agreement करके conflict रोगते हैं फिर peacekeeping में conflict containment है agreement को implement करने की कोशिश की जाती है और ceasefire को जारी रखने की कोशिश होती है peace building में conflict transformation होता है conflict resolution यह highest stage है और conflict को stop करवाया जाता है और उसकी जड़ और यह कारण का पता लगा कर उसे खतम करने की कोशिश की जाती है तो यहाँ पर यह हो जाता है finish ठीक है सबको I hope clear हो गया तो मैंने आप लोगों को negative peace positive peace इसमें हमने यह भी कर लिये ठीक है three types of peace हो गई हमारी और गुल्टंग ने जो cultural direct structural violence बताया थे वो भी हो गया है ना और मैंने starting में जो आप लोगों को triangle बताया था conflict का वो भी हो गया है ना तो और उने three मतलब three triangles बताया थे three triangles first triangle जो था ठीक है ऐसे करके बताया थे आप three triangles में आपको last में भी बनवा के चली जाती हूँ कोई problem नहीं है मुझे देखो जो first triangle था वो ये रहा second triangle ये रहा third triangle ये रहा ठीक है अब ये basically क्या है यहाँ पर अगर आप देखो तो पहला क्या बताता है पहला ABC बताता है ABC तो attitude behavior और contradiction ठीक है और दूसरा क्या बताता है violence, cultural violence दूसरा structural violence और तीसरा direct violence है ना फिर तीसरा क्या बताता है peacemaking peacekeeping, peace building ये three triangles हो गए चलो thank you so much everyone I hope आपको class अच्छी लगए होगी तो thank you so much और